प्राचीन मिस्रवासियों का ये मानना था कि मौत के देवता ओसिरिस मरने के बाद की दुनिया में प्रवेश करने वाले हर व्यक्ति के कर्मों के हिसाब से उसकी आगे की जिंदगी तय करते थे। मरने के बाद शख्स अपने गुनाहों की माफी मांग ले, इसलिए उसे सोने की जीभ दी जाती थी। दरअसल मिस्र से एक चौंका देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक काफी प्राचीन ममी खुदाई में मिली है, जिसके मुंह के अंदर सोने की जीभ पाई गई है। सोने की जीभ वाले इस व्यक्ति को 2000 साल पुरानी साइट पर दफनाया गया है। वैज्ञानिकों का मानना है कि मरने के बाद इंसान के मुंह में सोने की जीभ को इसलिए रखा गया होगा जिससे शख्स मौत के देवता से बातें कर सके। जानकारों ने कहा कि शख्स के मुंह में सोने की जीभ इसलिए रखी गई जिससे वो मिस्र के मौत के देवता ओसिरिस से मरने के बाद बातें कर सके। सबको ममी बनाने से पहले उसकी असली जीभ निकाल ली गई होगी और उसकी जगह सोने की जीभ लगा दी गई। प्राचीन मिस्रवासियों का ये मानना था कि मौत के देवता ओसिरिस मरने के बाद की दुनिया में प्रवेश करने वाले हर व्यक्ति के कर्मों के हिसाब से उसकी आगे की जिंदगी को तय करते होंगे। मरने के बाद शख्स अपने गुनाहों की माफी मांग ले, इसलिए उसे सोने की जीभ दी जाती थी। पुरातत्वविदों ने प्राचीन साइट तापोसिरिस मैग्ना से 16 ममी बरामद की है। सोने की जीभ वाले व्यक्ति के अलावा 15 और ममी मिली है। इन ममी के चेहरों पर पत्थर के मास्क मिले हैं, जो उन्हें दफनाने के वक्त उनके चेहरे पर पहनाए गए होंगे। इन मास्क के माध्यम से पुरातत्वविदों ने यह अंदाजा लगाया कि तब के लोग कैसे दिखते रहे होंगे। सैंटो डोमिंगो विश्वविद्यालय के शोधकर्ता इस साइट पर पिछले 10 सालों से खोज कर रहे हैं। इन साइट से पहले रानी क्लियोपैट्रा सातवीं के चेहरे के सिक्के भी मिले थे और उनकी मूर्तियां भी बरामद हुई हैं। माना जाता है कि 280 से 270 ईसा पूर्व में फराओ टेलेमी द्वितीय द्वारा तापोसिरिस मैग्ना की साइट को प्राचीन Egypt के एक शहर की तरह निर्मित किया गया था। वैज्ञानिकों का दावा है कि ये काफी अमीर लोग रहे होंगे, क्योंकि इनके सिर पर ताज, गहने आदि भी मिले हैं। काफी चीजें वक्त के साथ खराब हो गई है, इसलिए उनके बारे में पता लगाना मुश्किल हो रहा है। ममी के मास्क काफी बारीकी से बनाए गए हैं।